गर्मी और बरसाथ की मौसम में अक्सर घरों में कौक्रोच का कहर बढ़ जाता है खासकर किचिन में कौक्रोच की मौजूदगी कई गंभीर बिमारी को जर्म दे सकती है कौक्रोच से पीछा छुडाने के लिए लोग कई तरह के स्प्रे और टाबलेट्स का अस्तवाल करते हैं मगर इनका असर खटम होने के बाद कौक्रोच फिर से नज़र आने लगते हैं ऐसे में कौक्रोच के आतंक से चुटकारा पाने के लिए आप कुछ असरदा तरीकों की मदद ले सकते हैं अब कौक्रोच से परिशान होने की जरूरत नहीं है क्योंकि हम आपके लिए कुछ ऐसे टिप्स लेकर आए हैं जो आपके घरों से कौक्रोजों को बाहर फेक देंगे ये घरेलू उपाए कौक्रोज को दूर कर घर को साफ और स्वस्त रखने में मदद करेगी कौक्रोज को भगाने के घरेलू उपाए कौक रोज को भगाने के लिए आप बेकिंग सूरा का इस्तमाल कर सकते हैं इसके लिए हमें बेकिंग सूरे को कटोरी मिलेकर उसमें चीनी मिला लेनी है इस मिश्रन को वहां रखे जहां पर कौक रोज ज्यादा दिखाई देते हैं इसकी स्मेल से कौक रोज भाग जाएंगे नीम का इस्तमाल सालों से तिल चिटे और अन्य कीटों के लिए घरेलो उपचार के रूप में किया जाता है नीम के तेल या पाउडर में शक्तिशाली घटक होते हैं जो तिल चटों को मार सकते हैं इसे तेल के रूप में उपयोग करने के लिए एक स्प्रे बोतल में पानी के साथ थोड़ी मात्रा में नीम का तेल मिलाएं और इसे उन जगाहूं पर स्प्रे करें जहां आपने इन कीटों को देखा हो। हाला कि यदि आप नीम पाउडर का उपयोग कर रहे हैं तो आपको बस इतना करना हैं कि इसे रात में कौकरूज से प्रभावी छेत्रों में छिड़कने के लिए और साथी सुभा इस प्रक्रिया को फिर से दोहरान होगा। पेपर मिंट ओयल कौकरूज को दूर रखने के लिए सबसे प्रभावी आवश्यक तेलों में से एक है। कौकरूज के संकर्मन के सबसे आम कारणों में से एक सिंक में गंदे बरतन है। करें। ये घरेलू उपाय अपना कर आप कीट नाशकों से मुक्ती पासकते हैं। करें। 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 झाल झाल झाल